Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, service care limited guys, इस ipo का आज ओपन होने जा रहा है, अपकमिंग ipo है, जो कि हम लोग आज जानेंगे इसका कंप्लीट एनालिसिस के business model, financial condition, performance, इसमें ipo में ये बिजनेस कंपनी क्या करती है, प्रॉस कॉन्स क्या है, gmp कितना चला, लिस्टिंग कितना मिलेगा, इन सभी चीज़ों को हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, ये जो कंपनी है इसका पूरा नाम है service Care Limited और ये ipo आज के दिन 14 जुलाई को ओपन हो रहा है और 18 जुलाई को क्लोज कर दिया जाएगा। 2011 में इनकॉर्पोरेट किया गया है, मतलब कि कंपनी का बिजनेस चालू हुआ है, जो कि एक तरह का कंपनी जो है सर्विसेज ऑफर करता है, जैसे work space administration service, work force administration services, जो कि अलग अलग बिजनेस डोमेन्स में जो है, सभी बिजनेस डोमेन्स में जो है ये दो तरह की सर्विसेज ऑफर करती है। और ये जो जो कंपनी का जो बिजनेस है ये बहुत ही हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रैगमेंट सेगमेंट में कंपनी का बिजनेस है। लेकिन अगर हम यहाँ बात करें कि कंपनी service जो दे रही है इसमें और क्या-क्या है, देखिए तो वर्क स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज जो है ये प्रोफेशनल सर्विसेज वगैरह डिलीवर करती है फैसिलिटी मैनेजमेंट्स की तरफ, और जिसमें गाइज यहाँ पे इसके अंदर होता है work force management service segment में जो के अंदर जो है ये सर्विसेज देती है, फैसिलिटी मैनेजमेंट वगैरह देता है। और यहाँ पे company end to end H R M S and H R O S services वगैरह भी ऑफर कर रही है, जिसमें यहाँ पे कंपनी डिजाइन से लेकर कॉम्प्लेक्स एच आर चैलेंजेस होता है ना, उसका डिजाइन से लेकर सॉल्व वगैरह कर रही है। Service Care Limited जो है ये इसका ओवरऑल एक्सपीरियंस और मार्केट प्रेजेंस जो है ना लगभग 23 इयर्स का इसका मार्केट प्रेजेंस और ओवरऑल एक्सपीरियंस है, ये कंपनी को एक सपोर्ट कर रहा है। लेकिन कंपनी जो यहाँ पे इसका जो है सो क्रेडिट क्रेडिटेबिलिटी पर जो है सो ये इस्टेब्लिश किया गया था, कस्टमर्स और पार्टनर्स के बीच में जो क्रेडिटेबिलिटी होता है उसके लिए जो है यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया था। यहाँ पे कंपनी जो है लगभग इसके टीम में 5800 से भी ज़्यादा एसोसिएट्स है, जो कि जिसमें इंक्लूड होगा इस कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ भी है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जो एम्प्लॉयज़ को हायर करते हैं तो वो भी इसमें इंक्लूड है, जो कि 5800 से भी ज़्यादा इसके एसोसिएट्स की टीम है। service care जो है सो करंटली लगभग जो है सो क्लाइंट्स को जो कि अलग अलग सेगमेंट्स जैसे engineering, education, manufacturing, infrastructure, government and banking, information technology, health care, staffing, recruitment, food, FMCG verticals और भी बहुत सारे क्लाइंट्स मतलब कि अलग अलग सेगमेंट से कंपनी जो है यहाँ पे उन सभी को क्लाइंट्स से सेगमेंट से जैसे क्लाइंट्स को service वगैरह कंपनी करेंटली दे रही है। अगर हम बात करें इसके डिटेल्स का तो देखिए 14 जुलाई आज के दिन ओपन हो रहा है, 18 जुलाई को क्लोज कर दिया जाएगा। टेन रुपीज़ का face value sixty three to sixty sorry sixty three to sixty seven rupees per share की प्राइस बैंड, टू थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज, twenty point six eight crore का इशू साइज जो कि फ्रेश इशू की जा रही है। Book build issue IPO NSE SME में लिस्टेड होगा। इस ipo के जो मार्केट मेकर है रिखव सिक्योरिटीज इस कंपनी ipo के मार्केट मेकर है। लिस्टिंग डेट 26 जुलाई का डेट रखा गया।
रिजर्वेशन जो दिया गया मार्केट मेकर को 5.06 परसेंट का, क्यूआईबी को 9.53 परसेंट का, एच एन आई को 42.771 परसेंट का, रिटेल को 42.71 परसेंट का ऑफर दिया गया। Amount one lakh thirty four thousand rupees का मिनिमम अमाउंट पे करना होगा। प्रोमोटर है Mrs Saini Jalal, mister Anil Kumar M, mister Amit Kumar रखे रखेचा इस कंपनी के प्रोमोटर से। प्री इशू होल्डिंग हंड्रेड परसेंट का देखने को मिल जाएगा। अगर हम ये फिनेंशियल्स देखें तो ट्वेंटी में 19.2 करोड़ का एसेट्स, 108 करोड़ का रेवेन्यू, 1.3 करोड़ का प्रॉफिट, यहाँ नेटवर्थ 4.3 करोड़ का, रिजर्व 4.3 करोड़ का, 21 में 20.1 करोड़ का एसेट्स, 89.3 करोड़ का रेवेन्यू, 23 लैक्स का प्रॉफिट है। 22 में ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री करोड़ का एसेट्स, वन हंड्रेड फिफ्टीन करोड़ का रेवेन्यू, 1.7 करोड़ का प्रॉफिट और twenty ten months twenty three में थर्टी वन पॉइंट एट करोड़ का एसेट्स, 132 करोड़ का रेवेन्यू और 3 करोड़ का प्रॉफिट। और डेट लगभग अभी जैसे यहाँ पे अपडेट नहीं किया गया, लेकिन 22 तक डेट कंपनी का 3.4 करोड़ था, जो कि डेट तो कंपनी कह सकते हैं कि थोड़ा कम, डेट तो कम है, लेकिन फिर भी जिसका फिनेंशियल अगर देखा जाए तो इनकंसिस्टेंसी देखने को मिल रहा है। मतलब कि कभी 20 में कंपनी में गिरावट आया तो 21 में सडन बूस्ट देखने को मिला। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी वगैरह जो सब मिसिंग है इसके फिनेंशियल्स में कह सकते हैं। और टेन मंथ्स का 23 में भी कंपनी का जो ग्रोथ है, जो फिनेंशियल पब्लिश किया, एक सडन बूस्ट देखने को मिल रहा है, जो कि फ्यूचर में सस्टेनेबिलिटी को लेकर एक कंसर्न क्रिएट कर रहा है और अभी डाउट भी क्रिएट हो रहा है कि क्या इस चीज़ को आगे भी मेंटेन कर पाएगी या फिर नहीं। तो ये एक बहुत बड़ा कह सकते हैं कि फिनेंशियल इसका बहुत ही ख़राब देखने को मिल रहा है, मतलब कि फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा कर रही है। आर ओ ई है zero point three four times का, R O C sorry zero point three four percent का, R O C zero point three seven percent का बहुत ही लो है। ई पी एस लेकिन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, seventeen point seventeen hundred forty four का ई पी एस है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग, लेकिन R O E R O C बहुत ही लो है। Return on net worth twenty six point six five का, जो कि बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। ऑब्जेक्टिव क्या है तो इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को मीट करना चाहिए, general corporate purpose, public issue expenses, इन सभी के लिए ipo लाया गया है। अगर हम इसके कुछ पॉइंट्स को जानें, मतलब कि स्ट्रेंथ और रिस्क को अगर हम लोग जानें, पहले स्ट्रेंथ जानते हैं। service care जो है ना, फैसिलिटीज़ और पे रोल सर्विसेज जो कि अलग अलग बिजनेस वर्टिकल्स में जो है सो प्रोवाइड करती है, जिससे कंपनी जो है सो एक डायनामिक एज जो है सो दे रही है। इसका मतलब ये कंपनी जो है सो एक डायनामिक एज दे रहा है। कंपनी का यहाँ पे देखिए तो 23 इयर्स का इस बिजनेस में इसका स्टेबिलिटी भी है और एक रिनोन्ड प्लेयर है मार्केट में ये कंपनी, जो कि क्रेडिबिलिटी भी दे रहा है क्लाइंट्स और पार्टनर्स में, पार्टनर्स को क्रेडिबिलिटी भी दे रहा है कंट्री के अंदर क्लाइंट्स और पार्टनर्स को। लेकिन रिस्क भी, रिस्क क्या है तो बहुत ही हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रैगमेंट सेगमेंट है इस कंपनी का। लेकिन इसमें जैसो लो एंट्री बैरियर्स, मतलब कि बहुत ही कम बैरियर्स है इसके एंट्री में, मतलब कोई भी और भी बहुत सारे कंपनी इस service इस सेगमेंट में आ सकते हैं, इसमें कोई भी मतलब उतना ज़्यादा बैरियर्स वगैरह नहीं होता इसके सेगमेंट में एंट्री लेने में किसी भी कंपनी को। और प्लस हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रैगमेंट सेगमेंट भी है इस कंपनी का। और कंपनी का जो रेवेन्यू जो हो रहा है ऑपरेशन से, जो कि लगभग मैन पावर सर्विसेज से जो है सो ज़्यादातर और man power services contract receipts जो होता है उससे मेनली कंपनी का रेवेन्यू हो रहा है ऑपरेशन से। और इसमें से बिजनेस में ऐसे सर्विसेज का बिजनेस में अगर कोई भी लॉस या फिर चेंज वगैरह होता है तो गाइस कंपनी को बहुत इसके प्रॉफिट पे बहुत बड़ा अफेक्ट पड़ सकता है, इंपैक्ट पड़ सकती है। कंपनी का बिजनेस जो है ये बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ सकता है इकोनॉमिक कंडीशंस पर भी, और लेबर लॉज में अगर कोई भी चेंजेस होते हैं तो कंपनी के बिजनेस में भी इंपैक्ट पड़ सकती है। तो ओवरऑल कंपनी बहुत ज़्यादा रिस्की है। रिस्की क्यों है गाइस? तो देखिए, पहला फाइनेंशियल का बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन किया, फ्लक्चुएट किया है। दूसरा कि कंपनी का फाइनेंस टेन मंथ्स ट्वेंटी थ्री में एक सडन बूस्ट देखने को मिल रहा है जो कि फ्यूचर में सस्टेनेबिलिटी को लेकर बहुत ज़्यादा इशू क्रिएट कर रही है। तीसरा क्या है, हाईली कॉम्पिटिटिव और फ्रैगमेंट सेगमेंट है, ऑपरेट हो रहा है और बहुत बड़े बड़े कंपनीज के कॉम्पिटिटर है। फिर उसके बाद कंपनी जो है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे और फाइनेंशियल डेटा में भी जो है सो कुछ ट्रांसपेरेंसी वगैरह मिसिंग है, तो इसलिए इसमें इग्नोर किया जा रहा है। लेकिन कंपनी का जो प्राइस बैंड रखा गया फुल्ली प्राइस रखा गया है, लेकिन फिर भी गाइस मैं कहूँगा आप इसको स्किप कीजिए, आपका कैपिटल सेफ रहेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्क है इसका ipo में। gmp भी इसका एट रुपीज़ का देखने को मिल रहा है और इलेवन पॉइंट नाइन फोर परसेंट की लिस्टिंग मिलने के चांसेस है। तो गाइस आप इसको पूरी तरह से इग्नोर कीजिए, आपका कैपिटल सेफ रहेगा। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.